एक नागिन अपनी बेटी का रूप बदलती है, लेकिन उसके सर के ऊपर का मणि निकालना भूल जाती है और कहती है, बेटा यही पास में खेलना, कहीं दूर जाना मत, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। थोड़ी ही देर में वहाँ एक शिकारी आता है और नागिन की बेटी के ऊपर चमकता मणि दे उसके ऊपर बंदूक से गोली मारता है। नागिन की बेटी गोली लगते ही असली रूप में आ जाती है। शिकारी मणि लेकर चला जाता है। जब नागिन वापस आती है तो देखती है बेटी मर चुकी है। तब वो बेटी की आँखों में देखती है कि एक शिकारी ने उसकी बेटी को गोली मारी है। नागिन तुरंत आंखें बंद करके बेटी के नागमणि का पता लगाती है। उसे जंगल में शिकारी दिख जाता है। फिर वो उस शिकारी को ढूंढने जंगल में जाती है। शिकारी उसे देखते ही उस पर धाए धाए बंदूक चलाता है। नागिन उसकी गोली को निगल लेती है। वो गोलियां बरसाता है, लेकिन नागिन के पास आते ही गोलियां गायब हो जाती है। फिर नागिन उसके पास आकर उसे डस लेती है और शिकारी मर जाता है। नागिन अपना बदला पूरा करके और बेटी की नागमणि लेके अपनी बेटी शेषा के पास चली आती है और नागमणि को शेषा के सर में लगाती है, जिससे शेषा जीवित हो जाती है। फिर दोनों ही नागलोक की ओर निकल पड़ते हैं। रास्ते में वो दोनों एक पेड़ के पास रुक जाते हैं। शेषा को बहुत प्यास लगी होती है, इसलिए वो माँ को पानी लाने के लिए कहती है। नागिन पानी लाने चली जाती है, लेकिन शेषा पेड़ के पास ही रुक जाती है। उन दोनों को ही पता नहीं था कि उस पेड़ के अंदर चुड़ैल है। जो भी पेड़ के पास आता वो उसे उठाकर अंदर ले जाती और उसे पकाकर खाती थी। उस चुड़ैल ने पेड़ के पास खड़ी शेषा को भी अंदर ले लिया। नागिन जब वापस आती है तो उसे शेषा कहीं नहीं मिलती। तब नागिन अपनी आंखें बंद करके बेटी के नागमणि को ढूंढने की कोशिश करती है। उसे दिखता है चुड़ैल ने उसकी बेटी को ऊपर लटका रखा है और नीचे से आग लगाई हुई है। नागिन को बहुत गुस्सा आता है। वो उसे ढूंढने उसी जंगल में आती है और उस पेड़ के गड्ढे के अंदर चली जाती है। अंदर वो चुड़ैल की दुनिया में पहुंच जाती है। चुड़ैल उसे देखते ही उस पर अपना भाला फेंकती है। नागिन उसके भाले का वार चुकाकर उसे एक जोर का घुसा मारकर हवा में गायब करती है और फिर अपने नागमणि से चुड़ैल के ऊपर जादू फेंकती है। चुड़ैल नागमणि के जादू से जलने लगती है और मर जाती है। नागिन शेषा को लेकर बाहर आती है और उसे नागलोक की ओर ले जाती है, लेकिन नागलोक जाते जाते उसका नागमणि नीचे गिर जाता है। एक औरत घाट पर कपड़े धो रही थी, वो उसके सामने गिरता है। औरत उसे उठा लेती है, लेकिन उस मणि को एक तांत्रिक देख लेता है और भागते भागते आकर उस औरत के हाथ से मणि को छीन कर भाग जाता है। अपनी बेटी को कुछ ना हो इसलिए नागिन पहले उसे नागलोक में छोड़ती है और फिर नागिन नागलोक से धरती पर आती है। धरती पर आते ही नागिन उस औरत को पूछती है, मेरा नागमणि कहाँ है? वो औरत कहती है, एक तांत्रिक मेरे हाथ से छीनकर भाग गया। नागिन उस तांत्रिक के पास जाती है। तांत्रिक नागिन को कहता है, मैं तुझे तेरा नागमणि कभी नहीं दूंगा।
नागिन उस पर हमला करने आगे आ रही होती है कि तभी
तांत्रिक बिन बजाने लगता है। नागिन भी उसके बिन बजाने से उसके वश में हो जाती है, लेकिन तभी वो औरत आकर उसके बिन को लेकर भाग जाती है। तुरंत नागिन तांत्रिक के पास आकर उसे डस लेती है। तांत्रिक वहीं पर मर जाता है।
और वो नागिन उस औरत को ढेर सारा सोना देकर नागलोक में चली जाती है।